अभी हम देख रहे हैं कि आईग्रिड जूस कैसे बनाना है। आईग्रिड यानी क्या कि जिनको आंखों के प्रॉब्लम्स हैं उनके लिए ये जूस कैसे बनाना है। जिनको चश्मा है, मोतियाबिंदु है या दिखता नहीं है या नंबर ज़्यादा है तो उनके लिए ये जूस है। तो आंखों के जिनको भी प्रॉब्लम्स हैं, आप अगर सुबह नाश्ते में एक ग्लास, दोपहर दो बजे और शाम को अगर एक ग्लास पीते हो तो आंखों के प्रॉब्लम्स जल्दी से जल्दी दूर हो जाएंगे। अगर आप महीना दो महीना ये जूस पियोगे तो आपका चश्मा भी निकल जाता है, आपका नंबर भी कम हो जाता है। तो इसकी आप डेली रूटीन में आप इसका इस्तेमाल अपने खाने में, नाश्ते में कर सकते हो। तो आइए हम देखते हैं कि इसमें क्या आईग्रिड जूस में क्या-क्या सामग्री लेनी है। तो आईग्रिड जूस में आपको लेना है गाजर, एक गाजर, दस से पंद्रह पत्ते पालक के और एक बीट। ये आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमने पहले से ही एक बीट कट करके यहाँ पे रखा है। उसके बाद एक चम्मच व्हीट ग्रास पाउडर, दो चम्मच एलोवेरा जूस और दो चम्मच आंवला का जूस। तो इस सामग्री से आईग्रिड जूस हम बनाते हैं। तो आइए हम देखते हैं कि आईग्रिड जूस कैसे बनाते हैं। तो हमारे साथ आज Atmabodh patanjali wellness सेंटर के शेफ राहुल जी भी यहाँ पे उपस्थित है। तो शेफ हमें अभी जूस कैसे बनाना है वो यहाँ पे दिखाएंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एक गाजर, एक बीट और 10 से 15 पत्ते पालक के साथ यहाँ पे जूस बन के रेडी हुआ है। और उसमें हमें एक चम्मच व्हीट ग्रास पाउडर ऐड करनी है, दो चम्मच एलोवेरा जूस और दो चम्मच आंवला जूस। तो ये आपका जूस रेडी हुआ है। आईग्रिट जूस, यानी जिन व्यक्ति को आंखों के प्रॉब्लम्स है उनके लिए ये जूस रेडी हुआ है। इसको अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि ऊपर से हमने व्हीट ग्रास पाउडर डाली है, वो जल्दी मिक्स होता नहीं है, तो इसको अच्छे से मिक्स करके फिर इसका सेवन करना है। बहुत सिंपल है। जूस बनाते टाइम हमें एक बूंद भी पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। जितना नेचुरली जो भी हरी सब्जियां में जो भी रस है उसका ही हमें यहाँ पे यूज़ करना है। तो आप सभी लोगों को, यानी सभी स्वास्थ्य स्वादों को यहाँ पे जूस जो मिलता है उसमें एक।